अखेले असे युवा नेता हैं जिरकी डिमांड पूरे भारत में खूब रहती है लोग उनको देखना चाहते हैं उनको सुनना चाहते हैं आज हमाई साथ अखले शादो नहीं है लेकिन अखले शादो की तरही हैं सशी कुमार सशी जी है और वो आज आपको बताएंगे कि आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं तो हमने भी ओल टाक पर इंको आज बुलाया है और शशी जी आप बहुत-बहुत अभार है बहुत-बहुत धन्यमाद है आपने समय दिया है तो आज बताएंगे आपको कैसा महसूस हो रहा है कि जंदिन तो अखले शादो का है लेकिन सशी समादवादी पाट इसकी दिया दिका है कि मैं उनकी आवाज निकालता हूँ उनके भेज उसा और इसके लोगों का प्यार है जो मुझे भी फॉलो कर रहे हैं और मुझे फॉन कर रहे हैं और अपने तरीके सुब काम नहीं कहे रहे हैं अगलीज यादो जी की थोड़ा से स्टाहिल में बताएं आपकी आज आपका जन्दीन है और फोन आ रहा है तो आप क्या कह रहे हों में लोगों को अज जानना चाहें और मुझे आज जन्दीन है और अज असा मौगा है कि मैं अवाद में लोगों को रिप्लाइग करना हूं और यह बहुत अच्छा है अच्छी है मैंने इसके एक पोसिस की फ्रैक्रिस की है और मैं उनकी आज निकारता हूं वाला कि वह बहुत पसंद करत हैं मुझे और यह बहुत अच्छी वाद है कि अगर अखले शादो की जगह आपने जो जवाब दिया है और आप जास फोन आ रहे हैं और भी सारी सवाल होंगे आप से लेकिन पहला यही है कि जड़ाब उस अखले शादो की तरह बताएं जैसे अखले शादो बता रहे है उनको जवाब दिया अपने चाहने वालों को ऐसा जला आप पुछ करके दिखाएं तो डिमांड है और यह बहुत अच्छी बात है और सभी को मैं शुब कामना हैं लेता हूं सभी को रिपलाई है मेरा बहुत बदाई है हलां कि कर दो लोगों से बातचीत हो रहे हैं और उनको यह बहुत बहुत बदाई कर रहे हो बोड़ भी दे जाता हूं सैटालिस साल का एक मतलब जीवन है सैटालिस साल में प्रवेश कर रहे हैं और हम लोगों ने 2017 में करीब से अखले शादों को चुनाव में देखा था आगरा से रहली शुरू हुई थी एक इस मेरे दिम प्रवेश की बात हो तो यह मुलायम पन जो आप में आया वो कैसे आया ज़रा उसको पताएं कि कैसे चीजों को आपने सीखा है और आप सब जो आते हैं पत्कार बदूब और देश की लोग आते हैं जग जग ऐसे बताते हैं उसे हम सीखते हैं पांच साल जो आपने चाचाओं के बीच में सरकार चलाई उसका कुछ एक अन्भो बताएं कि कितना कठिन रहा चाचा पहले भी सरकार चलाते रहे लेकिन वो अपने बड़े भाई के साथ ते लेकिन पांच साल जो आपके साथ चाचा जो थे पहली ऐसी सरकार की जहां इतन तो आप पूरी तरह से चाचाओं से संतुष्ट हैं लेकिन अभी जो चर्चा ये आ रही है कि अखलेश आदो जी फिर 2022 में चाचाओं से दूर होंगे या चाचाओं के साथ होंगे आपको जोन पर क्या कहना चाथे हैं अपने पार्टी की लोगों के लिए अपने चाहने वालों के लिए दिन अखलेश आदो 2022 में किस रूप में आने वाले अचा एक सवाल आप कर लेते हैं आपकी पार्टी के लिए डियर पेट्रोल का दाम बहुत तेई से बढ़ रहा है समाजवादी पार्टी की साइकिल पर कितना अफर पढ़ने वाला है तो यह एक लिटर पैट्रोल का दाम है उसमें दूलिटर दूद आजाएगा दूद क्यों साइकल जलाओ साइकल की समारी ना बीमारी मतलब सब्पाइज को सकरात्मक चीजों में ले जा रही है अच्छा एक सवाल और कर लेते हैं कि 2022 का चुनाओ होने माला है अब आपके लिए लड़ाई तफ इसलिए हो गई है क्योंकि आप उस समय 50 साल 49 साल के हो जाएंगे और आपके सामने आपके जो काउंटर पार्ट होंगे यो ग्यारीतनाथ वो भी उसी उम्मर में होंगे क्या इस बार आपको फिर गड़बनन में जाना पसंद रहेगा या अकेले आएंगे अज चरिंता जिस तरह आप रोसित है ब्रोट कर रही है सरकार का मुझे लगता है हम लो अकेले जा रहे हैं और बाकी राजनीत है देख लिया जाएगा लिड़ा लिया जाएगा अखलेश आदो जी आप अकेले आए थे राजनीती में समादवादी पार्टी 2012 अकेले पार्टी चुनाओं में आई और सत्ता बनाती है लेकिन गडबंदन में और आप गडबंदन में लगता है कि आप आई था अकेले उफसके गडबंदन में तो यह सारे सवाल है जो पोल्टाक के दर्थकों ने कई दिनों से पूछा था कि आप अखले शादों मिलें तो उनसे जरूर करिएगा आज हमने किया आपसे अब आपका जन दिन है आप सेलिबरेट कर रहे हैं क्योंकि आपने कहा करूना का समय चल रहा है इसलिए ज्यादा बाहर नहीं करना है नहीं तो पिछली बार आपने मायावती को खिलाया था और एक गड़बंदन का चल रहा था सब कुछ उस तरह के माहल बना हुआ था तो अभी आपका अंतिम संदे करें और खर में रहे कि जितना इस दीवारी से बढ़ सकते हैं और लोगों की मदद करिये चुकि समय रसा है कि एक मदद से ही हम लोग आगे बढ़ सकते हैं आपको अपने जन्दीन पर सबसे पहला किसके फोन का इंतजार रहता है बहुत-बहुत-बहुत-बहुत रहता हैं आप सता यूह हो और पोल्टाक के दर्फिकुं का ये कुछ सवाल था जिसके लिए मैंने आपका समय लिया और आपने समय दिया बहुत-बहुत-धन्यवाद शुक्रिया झाल झाल